Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, Google Analytics 4 के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस टाइप से हम लोग Custom Events क्रिएट कर सकते हैं Google Analytics 4 के अंदर यूजिंग जीटीएम, यानी कि Google Tag Manager को यूज करके किस तरीके से हम लोग Custom Events को क्रिएट कर सकते हैं। गाइस, लास्ट के वीडियो में भी हम लोगों ने सीखा था कि किस टाइप से हम लोग Custom Events क्रिएट करते हैं Google Analytics 4 के अंदर, बट वहां पर हम लोगों ने जो तरीका यूज किया था वो ये था कि हमारा जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एक इवेंट था उसका एक पैरामीटर था जो पेज लोकेशन था, उस पेज लोकेशन से Google Analytics के अंदर ही हम लोगों ने एक कस्टम इवेंट क्रिएट कर दिया था जिस, जिसका नाम जो है वो जनरेट लीड था। वो तरीका है जब हम Custom Events क्रिएट करने जा रहे होते हैं Google Analytics को ही यूज करके, Google Analytics के ही अंदर। यहां पर हम लोग बात करने वाले हैं कि आखिर Google Tag Manager को यूज करके किस टाइप से जो है हम लोग वो इवेंट्स को क्रिएट कर सकते हैं Google Analytics 4 के अंदर। तो गाइस, यहां पर मैं आ चुका हूं सीधे अपने एनालिटिक्स के डैशबोर्ड पे, और अगर मैं यहां पर कॉन्फ़िगर में जाके इवेंट्स वाले सेक्शन पे आऊं तो आप देख सकते हो यहां पर जनरेट लीड नाम से मैंने एक इवेंट बनाया हुआ था जो कि कल बनाया, जो कल यहां पर आपको नहीं दिख रहा था। फाइन, तो अगर आप कोई इवेंट बनाते हो यहां पर तो आपको तुरंत नहीं रिफ्लेक्ट होता है, थोड़े टाइम के बाद वो रिफ्लेक्ट होने लगता है। तो कल जो मैंने इवेंट बनाया था वो आप देख सकते हो, आज मुझे यहां पर जनरेट लीड नाम से इवेंट दिख रहा है। उसको बनाने के लिए मैंने यहीं पर क्रिएट इवेंट किया था और यहीं पर मैंने उस इवेंट को क्रिएट कर दिया था। इस पर्टिकुलर वीडियो में जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग यूज करने वाले हैं Google Tag Manager को। तो गाइज यहां से हम लोग सीधे चलते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर, और ये वो हमारी डेमो वेबसाइट है। तो जो सिनेरियो है, मतलब इवेंट का नाम क्या होगा या इवेंट हम कब बोलेंगे कि ये इवेंट हुआ है, तो बेसिकली ये जो आपको एक यहां पर डेमो फॉर्म दिख रहा है, अगर ये डेमो फॉर्म भरता है, ठीक है, और डेमो फॉर्म भरने के बाद जैसे कि हमें पता है कि यहाँ पर ये वाला जो थैंक यू पेज है ये लोड होगा, तो अगर ये थैंक यू पेज लोड होता है तो उसको हम बोलेंगे कि एक इवेंट जो है वो हमारा हुआ है, या इसको हम लोग इस सिचुएशन को हम लोग इवेंट डिफाइन करेंगे। और जो ट्रिगर होगा इस इवेंट का, मतलब ये इवेंट कब फायर होगा, वो तब फायर होगा जब ये वाला जो पेज है, थैंक यू वाला जो पेज है, ये लोड होगा। फाइन, तो चलिए इसको सेटअप करते हैं यूजिंग Google Tag Manager. तो मैं आ चुका हूं अपने Google Tag Manager के ऊपर। सिंपली आपको जाना है यहां पर टैग्स में, टैग्स में जाने के बाद आपको जाना है न्यू में, और मैं यहां पर रख देता हूं फॉर्म फिल। ये हम अपने हिसाब से नाम रख सकते हैं, फॉर्म फिल इवेंट, और ये जाएगा GA4 में। तो गाइस यहां पर नाम आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, बट मैं आपको हमेशा ऐसे रिकमेंड करूंगा कि नेम आप इस टाइप से लिखो कि आपको ही समझ में आए, आपको समझ में आए कि एक्चुअली इस टैग का क्या मतलब है। जैसे मैंने यहां पर लिखा हुआ है फॉर्म फिल का ये इवेंट है और ये GA4 में जा रहा है इवेंट, ठीक है। और उसके बाद हम लोग आ जाएंगे टैग कॉन्फ़िगरेशन में। तो यहां पर हमें already Google Analytics GA4 event दिख रहा है, मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा। यहां पर मैं GA4 लिख देता हूं, ठीक है, क्योंकि GA4 के अंदर हमारे जा रहा है और मैंने पहले ही इसी जीटीएम से GA4 को कनेक्ट किया था, तो उसका जो मेजरमेंट आईडी है वो यहां पर है। अगर आपकी मेजरमेंट आईडी नहीं है तो जैसे यहां पर मैनुअली सेट करना होता है आईडी, तो वो भी आप कर सकते हैं। सिंपली यहां से आपको एडमिन में जाना पड़ता है, एडमिन में आपको स्ट्रीम वाले सेक्शन में जाना पड़ेगा, यहां पर डेटा स्ट्रीम्स में, और डेटा स्ट्रीम अगर आप अपनी सेलेक्ट करोगे तो ये आपको मेजरमेंट आईडी दिख रही है, फाइन। बट यहां पर अगर आप देखो तो GA4 क्योंकि मैंने पहले कॉन्फ़िगर किया था Google Tag Manager को यूज करके GA4 अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाया था, जब मैंने GA4 लगाया तो वो मेजरमेंट आईडी भी उसके अंदर होगी, है ना, इसलिए मुझे दोबारा यहाँ पर मेजरमेंट आईडी मेंशन करने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज अगर आप दूसरे किसी एनालिटिक्स में जो है इवेंट सेटअप कर रहे हैं तो फिर आप यहाँ पर मैनुअली सेट आईडी कर सकते हैं और यहाँ पर जो आपकी मेजरमेंट आईडी होगी उसको आप लिख सकते हैं। बट यहाँ पर मैं GA4 ही सेलेक्ट कर रहा हूँ। इवेंट का नेम हम लोगों को रखना है तो मैं इवेंट का नेम रख देता हूँ फॉर्म फिल इवेंट GA4 नाम से मैं इवेंट का नेम रख दूंगा। ट्रिगर पे हम लोग आ जाते हैं और ट्रिगर करने की कंडीशन कि ये कब ट्रिगर होगा, तो मैं यहां पर लिख देता हूं थैंक यू पेज। अब हम लोग यहां पर जो हमारा थैंक यू पेज है उसका पेज व्यू मेंशन कर देते हैं कि हमारा जो थैंक यू पेज है वो लोड होगा। तो जो पेज यूआरएल है कंटेन्स, और यहां से मैं ले लेता हूं थैंक यू, ठीक है। तो मैंने सिचुएशन ये रखी कि ये ट्रिगर है, मतलब अगर ये वाला पेज लोड होता है हमारा तो फिर ये हमारा इवेंट जो है वो फायर होगा, फाइन। तो मैं इसको कर देता हूं सेव यहां पर और वापस हम लोग आ जाते हैं इसके ऊपर कर देते हैं हम लोग इसको save and then we will go to preview and debug mode. Preview and debug mode पे हम लोग इसलिए जाते हैं ताकि हम देख सकें कि जो हमने इवेंट बनाया है वो प्रॉपरली सेटअप हुआ है या नहीं हुआ है। यहाँ पर हमें अपना यूआरएल मेंशन करना होगा, तो मैं अपना एक बार के लिए यहाँ पर यूआरएल मेंशन कर देता हूँ। अब ये हमारा जो ब्राउजर है एक special preview and debug mode में आ गया। आप देख सकते हो यहाँ पर ये एक प्रीव्यू एंड डिबग मोड में आ चुका है। तो मैं यहाँ पर कुछ भी जो है वो टेस्ट कर सकता हूँ और मुझे एक्चुअली पता चलेगा कि मेरे कौन कौन से जो इवेंट्स हैं वो फायर हो रहे हैं। तो this is basically a feature of Google Tag Manager. तो कुछ समय पहले जो है ना वो प्रीव्यू एंड डिबग की जो विंडो है वो इस टाइप से नहीं दिखती थी, अब ये पर्टिकुलर विंडो इस टाइप से आपको प्रीव्यू एंड डिबग की दिख रही है। तो एक्चुअली हमें चेक करना है कि जो हम लोगों ने इवेंट बनाया है वो ठीक तरीके से कॉन्फ़िगर हुआ है या नहीं हुआ है। तो हम लोग आ जाते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर और यहाँ से हम सर्विसेज वाले पेज के ऊपर जाएंगे एक बार, और मैं यहाँ से एक डेमो जो डेटा है उसको मैं एंटर करूंगा। यहाँ पर मैं एक डेमो टाइप की डेटा एंटर कर देता हूं simple C, and then we will click on submit. Submit click करने के बाद जैसे ही आपका ये थैंक यू पेज लोड होगा, आप देखो टैग असिस्टेंट में आप वापस जाओ तो आप यहां पर देख सकते हो आपका जो थैंक यू पेज है वो लोड हो रहा है। और जैसे ही आपका थैंक यू पेज लोड हुआ, जो आपका टैग फायर हुए हैं वो कौन से हुए हैं, फॉर्म फिल का जो एक इवेंट है वो GA4 में गया हुआ है, फाइन। तो अब चलते हैं हम लोग GA4 में। GA4 में इवेंट तो एक्चुअली हमें GA4 में दिखना चाहिए, Google Tag Manager की हम लोग हेल्प ले रहे हैं और हमें ये क्लियर हो गया कि हमारा जो टैग है वो सही तरीके से लग रहा है क्योंकि ये टैग फायर हो रहा है। अब हम लोग यहाँ पर एनालिटिक्स में वापस आएंगे। तो गाइज एनालिटिक्स में हम लोग चलेंगे यहाँ रिपोर्ट्स वाले सेक्शन में, और रिपोर्ट्स वाले सेक्शन में एक बार हम लोग जो हमारी रियल टाइम रिपोर्ट है उसके ऊपर आ जाते हैं। अगर आप रियल टाइम वाली रिपोर्ट में आएंगे तो आप यहां पर देखो आपको दिख रहा होगा फॉर्म फिल का एक इवेंट जो है वो GA4 event, ये फॉर्म फिल का एक इवेंट हुआ हुआ है यहाँ पर, राइट। तो इस तरीके से हम लोग Google Tag Manager की हेल्प से भी इवेंट बना सकते हैं। मैं बहुत ही सिंपल से इवेंट्स अभी आपको बता रहा हूं ताकि आप चीजें समझ जाएं कि ये सारी चीजें किस तरीके से काम कर रही हैं। और उसके बाद अगर आप इवेंट्स को स्टडी करना चाहते हैं तो आपकी ये जो डिबग विंडो है यहाँ पर भी आप आ सकते हैं और यहाँ पर भी जो है आपको इवेंट्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो देखो ये सारे हमारे इवेंट्स हुए और यहाँ पर देखो ये एक इवेंट हुआ है, फॉर्म फिल इवेंट। यहाँ पर आप देख सकते हो ये फॉर्म फिल इवेंट हुआ है जो हम लोगों ने अभी बनाया हुआ है। तो यहाँ पर जो हमें डिबग विंडो दिखती है उसमें भी आप देख सकते हो कि आपके जो इवेंट्स हैं वो प्रॉपरली फायर हो रहे हैं या नहीं हो रहे। गाइस अभी भी इवेंट कॉन्फ़िगर नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि अभी हम लोग प्रीव्यू ही कर रहे थे। गाइस तब तक ये जो है चीजें लाइव नहीं होंगी, कंप्लीटली लाइव नहीं होंगी जब तक आप इसको सबमिट नहीं करोगे, ठीक है। सबमिट कर देंगे हम लोग, पब्लिश कर देंगे, कंटिन्यू कर देंगे। नाउ ये जो हमारा कंटेनर है ये लाइव हो चुका है, या आप आसान भाषा समझें कि ये जो हमारे टैग हैं ये एक्चुअली पब्लिश हो चुके हैं। तो गाइज इस तरीके से जीटीएम की हेल्प से भी हम लोग इवेंट्स क्रिएट कर सकते हैं अपने Google Analytics 4 के अंदर।